Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैंने सुबह बहुत काम किए हैं अपने गार्डन में और आज छुट्टी भी है। तो आज सबसे पहले मैं अपना गार्डन का ये वाला एरिया दिखाना चाहूँगी। आज बारिश भी हुई है और काफ़ी प्यारे लग रहे हैं और मेरा गार्डन भी काफ़ी क्लीनिंग की हूँ मैंने और रात में पानी गिरा है तो इस वजह से काफ़ी क्लीन भी हुआ है, तो ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी है मुझे। लेकिन थोड़ा सा हमारे यहाँ फ्रेंड्स क्लाइमेट थोड़ा चेंज हो जाता है। दिक्कत ये होती है कि बिल्कुल एक घंटा पानी गिर जाएगा, आधा घंटा पानी गिर जाएगा, उसके बाद इतना ज़्यादा उमस होता है कि बिल्कुल हमारी भी हालत ख़राब हो जाती है और हमारे प्लांट की भी। और ऐसी परिस्थितियों में क्लाइमेट चेंज होने के कारण पत्तियां जो है प्लांट की बिल्कुल येलो होकर गिरने लगती है, तो प्लांट बिल्कुल ख़राब दिखता है। ऐसा लगता है जैसे कि किसी बच्चे का मुंडन कराते हैं तो जिस तरह की हालात होते हैं उसी तरह से प्लांट के ब्रांच बस दिखते हैं और जो कलियां होती है वो फ्लावर खिले होते हैं, बाकी नीचे का पूरा जो ब्रांच है वो ख़राब सा हो जाता है। तो मेरे एक दो हिबिस्कस में इस तरह की प्रॉब्लम हुई है। तो देखिए इस तरह से होते रहते हैं मौसम परिवर्तन से, तो बहुत कुछ जब इंसान ही परेशान है फ्रेंड्स तो प्लांट की क्या बात करें। तो चलिए दिखाती हूँ मैं अपना गार्डन थोड़ा सा व्यू कि किस तरह से अभी मेरे गार्डन दिख रहे हैं। और मेरे गार्डन का फ्रेंड्स यहाँ पर का एरिया मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और उसकी वजह तो आप लोग को पता ही है, कोलियस। कोलियस मुझे बहुत ही पसंद है, मेरे दिल से जुड़ा हुआ प्लांट है और ये मुझे बहुत प्रिटी लगता है। लगता है दुनिया जहान की जितनी सारी कोलियस की वैरायटी हो सब अपने गार्डन में ऐड कर लूँ, तो ऐसा तो हर किसी को लगता है। तो सबसे पहले मैं आज आपको टॉपिक बता रही हूँ, वो टॉपिक है Paramanent Plant. दस ऐसे कौन से Paramanent Plant है जिसे हम अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहला है आलामंडा। ये कटिंग से भी बहुत आसान तरीके से लग जाती है और ज़्यादा इसके प्राइस भी नहीं होते हैं, फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़, ज़्यादा से ज़्यादा एटी रुपीज़। तो इसे आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। पहला प्लांट है ये और बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स आते हैं, इसमें वाइन भी आती है और आलामंडा बुश भी आती है। सेकेंड प्लांट है आला आलामंडा के बाद सेकेंड प्लांट है मेरा लेल्टाना। तो लेल्टाना भी इसमें बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे, white colour, yellow colour, purple, red, orange और ये मेरा मिक्स वाला है रेड और ऑरेंज का। और ये भी कटिंग से बहुत आसान तरीके से आप इस प्लांट को लगा सकते हैं, इसके भी प्राइस ज़्यादा नहीं होते हैं। और तीसरा प्लांट है टिकोमा। तो टिकोमा में आपको रेड, येलो, पिंक इस तरह के कलर्स मिल जाएंगे आपको और ये भी बहुत ज़्यादा बंचेज में फ्लावर्स देता है, कटिंग से भी आसान तरीके से ये बहुत लग जाता है। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में Paramanent Plant है ऐड कर सकते हैं। इसके बाद चौथा प्लांट है मेरा आलामंडा वाइन। तो आलामंडा वाइन में देखिए कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हो रही है और ये प्लांट ज़्यादा केयर नहीं मांगता है फ्रेंड्स। तो इस प्लांट को आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। बहुत बिग साइज़ के फ्लावर आते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर से फ्लावर्स आते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट प्लांट है मेरा कनेर का प्लांट। तो कनेर में मेरे यहाँ फ्लावरिंग शुरू नहीं हुई है क्योंकि मैंने प्रूनिंग कर दी, काफ़ी लंबे लंबे ब्रांच थे। और इसकी भी कटिंग आप कहीं पर आपको मिलती है तो आप बहुत आसान तरीके से इसकी कटिंग लगा सकते हैं। और ख़ास तौर पे अभी अगस्त है और rainy season है तो इस समय आप बिल्कुल इसकी कटिंग भी लगा सकते हैं। तो इसे भी अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं। अगला प्लांट है मेरा पेंटास। तो पेंटास में आपको बहुत सारे हाइब्रिड वैरायटी भी nursary में मिल जाएँगे, देसी वैरायटी, रेड, पर्पल और डार्क रानी कलर। ये भी Paramanent plant है। मेरे गार्डन में फ्रेंड्स ये साल भर फ्लावरिंग करता है, तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। नेक्स्ट प्लांट है अबोली का प्लांट। ये भी बहुत अच्छे से अगर केयर करते हैं तो साल भर फ्लावरिंग करता है, तो इस प्लांट को भी आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है हिबिस्कस। तो हिबिस्कस में तो मैं कहती हूँ फ्रेंड्स इतनी ज़्यादा वैरायटी है कि आपको ऐसा लगेगा कि सारी वैरायटी मैं खरीद लूँ। तो इस प्लांट को भी आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए और ये कटिंग से ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट है ब्लीडिंग हार्ट का। तो ब्लीडिंग हार्ट की भी आप कटिंग इस समय लगा सकते हैं और ये भी एक Paramanent plant है। एक बार यदि आप अपने गार्डन में लाते हैं तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स आते हैं। नेक्स्ट प्लांट है फ्रेंड्स मेरा जटरूपा का। तो जटरूपा में देखिए इस तरह के बंचेज में फ्लावर्स आते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो इस प्लांट को भी अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं और ये भी कटिंग से और सीड से दोनों से ग्रो हो जाता है और ज़्यादा केयर ये भी नहीं माँगता है। तो इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए, बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स आते हैं। अगला प्लांट है चंपा। तो ये प्लांट जो मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ये मैंने कटिंग से ही लगाया है पिछले साल rainy season में और देखिए इसमें फ्लावरिंग शुरू हो रही है। तो चंपा का प्लांट जो है वो भी परमानेंट ही है, अच्छे से फ्लावरिंग करता है बहुत बंचेज में, बहुत ही खूबसूरत कलर्स आते हैं। अगला प्लांट है मोंगरा का। तो ये मोंगरा का प्लांट मैंने अपने स्कूल से लाया था, बिल्कुल छोटी सी बिल्कुल कटिंग लाई थी मैं और इसके मैंने लगभग 10 से 15 प्लांट तैयार कर लिए हैं अभी और बहुत ही खुशबू वाले ये इसमें फ्लावर्स आते हैं और ये भी Paramanent plant है। तो इस प्लांट को भी यदि आप अपने गार्डन में एक बार ऐड करते हैं तो सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा और बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स आएँगे और आपके गार्डन को महकाता रहेगा। अगला प्लांट है गुलदाउदी। तो गुलदाउदी भी हमारा Paramanent plant है। हालाँकि फ्लावरिंग ये विंटर सीजन में ही करता है, लेकिन ये भी Paramanent plant है। यदि आप इसको एक बार लाते हैं तो इसकी कटिंग से आप बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं और सालों साल आपके गार्डन में ये बना रहेगा। अगला प्लांट है फ्रेंड्स ये स्थल कमल का। स्थल कमल में मेरे यहाँ फ्लावरिंग शुरू होने वाली है और देखिए कितने प्यारे इनकी पत्तियाँ भी बहुत ही खूबसूरत होती है। ये भी Paramanent plant है। अगला प्लांट है एक्जोरा। तो एक्जोरा को देखिए कितनी सारे बंचेज में फ्लावर्स आते हैं और बहुत ही कलर इसके बहुत सुंदर सुंदर कलर आते हैं, डार्क वैरायटी, लॉन्ग वैरायटी और इस तरह के देखिए। तो मेरे पास वाइट, रेड और ये पिंक बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो इस प्लांट की भी कटिंग आप बहुत आसान तरीके से लगा सकते हैं, इजी से लग जाता है।
तो एक्जोरा को भी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। और एक जो प्लांट है फ्रेंड्स जिसमें फ्लावरिंग की तो आपको कभी कमी ही नहीं पड़ेगी, वो प्लांट है चांदनी का। देखिए इसकी तीन वैरायटी आती है, डबल पेटल, सिंगल पेटल और ये मिनी चांदनी। और तीनों में मेरे यहाँ अभी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए इस तरह से। तो इसको तो आप बिल्कुल ही nursary जाते हैं तो बिल्कुल इन तीनों प्लांट को आप ज़रूर लेकर आइए और आपको किसी दूसरे के घर फ्लावर मांगने के लिए जाना ही नहीं पड़ेगा, इतना ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। और इसी की एक वैरायटी है देखिए श्रीलंकन डगर, इसमें भी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। अगला प्लांट है यूफोरबिया मिली, तो इसकी यदि आप केयर करते हैं फ्रेंड्स तो ये भी साल भर फ्लावरिंग करता है और ये भी आपके गार्डन में हमेशा बना रहेगा। देखिए कितने प्यारे से फ्लावर्स आए हैं और इसकी आजकल हाइब्रिड वैरायटी भी आ गई है जिसमें छोटे-छोटे से फ्लावर्स आते हैं, बंचेज में फ्लावर्स आते हैं और ये इसमें बड़े-बड़े से फ्लावर्स आए हैं और इसको भी ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने आज आप लोग के वो बहुत सारे ऐसे Paramanent plant बताए हैं जो rainy season में और अगस्त के माह में आप ज़रूर nursary से ला सकते हैं या कटिंग से आसान तरीके से ग्रो भी कर सकते हैं। तो मेरा आज का पर्पज़ ये था कि आपको Paramanent plant बताने के साथ-साथ मैं ये भी बताना चाह रही थी कि आप इन सारे प्लांट को कटिंग से भी बहुत आसान तरीके से अपने घर पर ग्रो कर सकते हैं। और जो कटिंग से लगती है प्लांट, तो मुझे ऐसा लगता है फ्रेंड्स कि क्यों ना हम उसकी कटिंग ही लगाएं, क्यों हम परमानेंट हम जाकर nursary जाकर प्लांट खरीदें, क्योंकि प्लांट भी काफ़ी महंगे हैं। यदि आसपास अवेलेबल नहीं है तो nursary से ज़रूर खरीदिए, मैं ये नहीं कहती कि nursary से मत लाइए, लेकिन यदि कटिंग से आपको अगर आता है ग्रो करना या नहीं आता तो वीडियो भी देख सकते हैं। और कटिंग से आप क्यों नहीं लगाते, आप कटिंग से लगाइए, बहुत आसान तरीके से ग्रो हो जाएंगे। फिर जब आप एक बार कटिंग लगाना सीख जाएंगे तो आप बार-बार कटिंग लगाकर आप अपना गार्डन भी बढ़ा सकते हैं, प्लांट की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं और अपने गार्डन को बहुत सुंदर बना सकते हैं। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है बारिश होने के बाद, और आज मैंने सुबह से बहुत सारे वर्क भी कर लिए। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.